नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस विडियो में हम बात करने वाले हैं 2024 में गरहन कब-कब लगने जा रहा है 2024 में कुल कितने गरहन लगेंगे यह गरहन किस परकार के होंगे इसमें से कौन-कौन सा ग्रहन भारत में दिखाई देगा और क्यूं 2024 ग्रहन के मामले में बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है इन सभी के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे ग्रहन का टाइम, ग्रहन का सूतक काल और ग्रहन से जुड़ी वी जो भी जानकारी है प्रवेश को हिंदू धर में बहुत ही ज़्यादा महत्वपुन माना गया है माना जाता है चंद्रग्रन और सूरी ग्रहन का टाइम बहुत ही ज़्यादा असुव होता है इस दोरान किसी भी परकार के सुवकाम करने की मनाई होती है ऐसे में अगर आप भी 2024 में कोई नया सुवकाम करने के बारे में सोच रहे हैं जैसे कि साधी विवागरी परवेश कोई नय वाहन की खरीदारी किसी नय प्रोपर्टी की खरीदारी या फिर अगर आप कोई बिजने से स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ग्रहन का डेट और टाइम जरूर पता होना चाहिए चलिए दोस्तों जानते हैं 2024 में कब-कब ग्रहन लगने वाले हैं इसकी जानकारी सुरू करे उससे पहले एक बार भगवान भोले नात को याद करते हुए कमेंट में ओम नमसिवाई जरूर लिखें दोस्तों 2024 में कुल तीन चन्र ग्रहन और दो सुरिय ग्रहन लगने वाले हैं 2024 इसलिए भी खास है क्योंकि अगर आपको याद हो तो 2023 में कुल चारी ग्रहन पड़े थे और 2022 में भी कुल चारी ग्रहन पड़े थे और इन दोनों साल में ग्रहन की सुर्वात सुरी ग्रहन के साथ हो रही है और यहाँ ग्रहन जो की साल का पहला ग्रहन होगा वह 25 मार्ज 2024 को लगेगा सुभा के 10 बज कर 23 मिनट से सुरू होगा और साम 3 बज कर 2 मिनट तक चलेगा यह चंदर ग्रहन अस्ट्रेलिया अफरिका अमेरिका के साथ साथ नौर्थ इस्ट एसिया में दिखाई देगा दोस्तो अगला जो ग्रहन है वह 8 अपरेल 2024 को लगेगा या एक सुर्य ग्रहन होगा जो की रात 9 बज कर 12 मिनट से रात 2 बज कर 22 मिनट तक चलेगा दोस्तो ग्रहन यूरोप नौर्थ अमेरिका साथ अमेरिका में दिखाई देगा या ग्रहन भारत में नहीं दिखाई देगा ऐसे में इस ग्रहन का सूतक काल भी भारत में माने नहीं होगा। दोस्तो इसके बाद अगला ग्रहन महज कुछी दिनों के बाद 18 सप्टेमबर 2024 को लगेगा और यह एक चंद्र ग्रहन होगा। इस ग्रहन के सुरवात सुहा के 6 बज कर 11 मिनिट से होगी और यह ग्रहन दिन के 10 बज कर 17 मिनिट तक चलेगा। दोस्तो इसके बाद साल 2024 का आखरी ग्रहन 17 अक्टूबर 2024 चंद्र ग्रहन के रुप में लगने वाला है। दोस्तो अग्रहन आपको बता दे इस साल का पांचमा ग्रहन है। लेकिन यह ग्रहन पित्वी के किसी भी देश से दिखाई नहीं देगा। बलकि समुन्द में कुछ जगों पर दिखाई देगा। ऐसे में यह गरहन किसी भी देश में माने नहीं होगा उमीद करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरू करतीचे